अच्छा, ये Video आप तभी पूरा देखिए जब आपका इन दोनों सवाल का जवाब हाँ है। अब सवाल क्या है ये तो सुन लीजिए। पहला सवाल, क्या आप मेरी तरह computer में कुछ भी नया सीखना पसंद करते हैं? और दूसरा सवाल, क्या आप एक एक्सपर्ट computer user बनना चाहते हैं? अगर इन दोनों सवाल के जवाब में आपका बड़ा सा हाँ है तो चलिए मैं बताऊंगा computer के ऐसे 7 टिप्स जो आपको बनाएंगे computer का गुरु। चलिए करते हैं शुरू।
Video में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आप नए मेहमान हो हमारे चैनल पे तो चाय पी के जाइएगा। <laughs> नहीं, I am just joking भाई, चाय नहीं पीना है, यहाँ पे सब्सक्राइब करना है, नीचे जो बटन है और बेल आइकॉन पे क्लिक करना है। ये क्यों? क्योंकि मेरे Video की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अगर आप चाहते हैं ऐसा कुछ सीखना जैसे अभी चल रहा है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए। चलिए बढ़ते हैं आज के टॉपिक की ओर।
तो सबसे पहले टिप्स यहाँ पे मैं आपको बताऊं दोस्तों। अच्छा, मैं आपसे सवाल पूछना चाहूँगा कि आप computer Shut Down करते कैसे? दरअसल ट्रेडिशनल मेथड से, जैसे कि आप स्टार्ट पे क्लिक करते हो और पावर ऑप्शंस पे क्लिक करते हो और उसके बाद Shut Down button पे क्लिक करते हो। लेकिन मैं आपको बताऊं कि Shut Down कुछ अलग तरीके से किया जाए तो, जी हाँ, तो Shut Down की पहली टिप्स यहाँ पे मैं बता रहा हूँ। आप Slide Shut Down भी कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने एक Slide Shut Down का बटन दिया है जिसके ऊपर मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ। जैसे मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ ऊपर से एक slide to shut down your PC ऐसा लिख के आ रहा है। मैं इसे नीचे ड्रैग करूंगा तो ये मेरा computer Shut Down कर देगा। फिलहाल मुझे नहीं करना है दोस्तों, क्योंकि मैं Shut Down करूंगा तो आपको रिकॉर्डिंग नहीं मिलेगी, सीधी सी बात है ना। तो लेकिन आप Slide Shut Down कर सकते हैं। ये एक इंटरेस्टिंग वे है computer का Shut Down करने का। शायद मुझे लगा आपको पता नहीं, इसलिए आपके साथ ये शेयर कर रहा हूँ मैं। और इस बटन को मैंने कैसे बनाया ये भी मैं आपको बताता हूँ। तो सिंपल यहाँ पे आपको एक कोड दिखाई दे रहा है, इस कोड को मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इस कोड को यहाँ से सिलेक्ट करके इसे करना है कॉपी, और कॉपी करने के बाद डेस्कटॉप पे मैं पहले ये Slide Shut Down डिलीट कर देता हूँ। पहला वाला Slide Shut Down हम इसे डिलीट कर देते हैं और दोबारा बना रहे हैं, इसलिए राइट क्लिक कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। राइट क्लिक करने के बाद आपको जाना है न्यू के अंदर। न्यू में राइट साइड में आपको शॉर्टकट ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो चलिए मैं इस शॉर्टकट ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ मेरे सामने एक डायलॉग बॉक्स आ रहा है जो कि आपको यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है। अब इस डायलॉग बॉक्स में मैं कर क्या रहा हूँ, मैं यहाँ पे जो मैंने कॉपी किया था अभी Shut Down का कमांड, वो मैं यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर दूंगा। कंट्रोल we shortcut की होती है दोस्तों पेस्ट करने के लिए, आपको पता ही रहेगी। नेक्स्ट बटन पे यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद type a name for this shortcut. इस शॉर्टकट के लिए आप क्या नेम देना चाहते हो, जो नाम है वही रखने देना चाहते हो तो रहने दो, या फिर आप कुछ और नाम देना चाहते हो तो दे सकते हैं, नो इश्यूज। एंड फिलहाल मैं फिनिश कर देता हूँ। जैसे मैं इसे फिनिश करूँगा यहाँ पे आ चुका है ये Slide to Shut Down. इसे ऐसे रहने देना है तो रहने दीजिए क्योंकि ये एक्टिव है। डबल क्लिक करेंगे तो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे ऊपर Slide to Shut Down आ चुका है। एस्केप कर देता हूँ मैं फिलहाल।
लेकिन आप चाहते हैं कि इसका आइकॉन चेंज कर दिया जाए तो राइट क्लिक कीजिए और राइट क्लिक में जो प्रॉपर्टीज़ ऑप्शन नीचे मिलता है आपको उस पर ऊपर क्लिक कीजिए। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको आएगा change icon option. Change icon option पे क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ पे कुछ एरर आएगा, उसे ओके कीजिए, स्किप कीजिए, उसे पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे से कोई भी आइकॉन दे सकते हैं, बहुत सारे आइकॉन हैं यहाँ पे। फिलहाल मैं ये वाला देता हूँ। इट लुक लाइक कुछ स्विच ऑफ शट डाउन की तरह है तो ये मैंने वही दे दिया। तो इस तरह से ये आ चुका है आपका Slide ToShutDown. ये थी पहली टिप्स। अब बढ़ते हैं दूसरी टिप्स के ओर। अब दूसरी टिप्स में भी मैं शटडाउन करने का और एक तरीका बताने वाला हूँ। जी हाँ, कई बार क्या होता है, मैं सिनेरियो बता देता हूँ। हम रात को काम कर रहे होते हैं computer पे और कुछ डाउनलोडिंग के लिए रख देते हैं जिसको एक घंटा या दो घंटा लगने वाला है। तो आप चाहते कि यार डाउनलोडिंग दो घंटे के बाद होगा तो मैं तो सोना चाहता हूँ, अब ये डाउनलोडिंग मुझे बंद भी नहीं करना है, तो दो घंटे के बाद computer को बंद कौन करेगा? computer ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। computer या laptop जो भी ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। कैसे? यहाँ पे देखिए मैंने एक बना दिया है छोटा सा शटडाउन आइकॉन, उसको अलग दे दिया है, ऊपर दिखाई दे रहा है आपको शटडाउन करके। अच्छा, ये shutdown timer है, मैं इसे डबल क्लिक करता हूँ, क्या आ रहा है ज़रा देखिए। You are about to be sign out, Windows will shut down in one minute. Oh my god, one minute में क्यों? क्योंकि मैंने वन मिनट का टाइमिंग रखा है। फिलहाल मैं इसे क्लोज कर देता हूँ और मैं क्या करता हूँ, ये जो शटडाउन मैंने अभी रखा है ना उसको पहले कैंसिल कर देता हूँ, नहीं तो ये बंद हो जाएगा दोस्तों। तो इसके लिए मैं करूँगा क्या, सिंपली यहाँ पे आपको रन कमांड लेना है। रन कमांड के अंदर shutdown minus A type करना है, shutdown space minus ए। ध्यान से देखिए, शटडाउन स्पेस माइनस ए से मेरा जो शटडाउन है वो कैंसिल हो जाएगा। राइट साइड में आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन भी दिखाई देगा। फिलहाल मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, यहाँ पे रिकॉर्डिंग में नोटिफिकेशन नहीं आया, लेकिन मेरा शटडाउन यहाँ पे कैंसिल हो गया। तो लॉग ऑफ कैंसिल करके नोटिफिकेशन राइट कॉर्नर में यहाँ पे बॉटम में आपको दिखाई देगा। आप अपने computer पे ट्राई करके जरूर देखिए, अभी रिकॉर्डिंग में वो नहीं दिख रहा है यहाँ पे फिलहाल। ये कैसे बनाए ये मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा और आप भी इंटरेस्टेड रहोगे इसे सीखने के लिए। और इसके लिए भी सेम करना है, राइट क्लिक करना है और न्यू में वहाँ पे जाना है जहाँ पे अभी हम गए थे। न्यू के अंदर शॉर्टकट में यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। शॉर्टकट पे क्लिक करने के बाद आपको पता है एक शॉर्टकट आ जाता है। इसके अंदर टाइप क्या करना है आपको, शट डाउन माइनस ए नहीं करना है, shut down minus S, shut down के बाद स्पेस देना है, फिर उसके बाद माइनस एस, फिर उसके बाद माइनस टी और उसके बाद स्पेस। जितना टाइम आपको रखना है, एक घंटा चाहिए तो आपको यहाँ पे सेकेंड्स में देना है 3600 सेकेंड्स यानी कि वन आवर, और 7200 सेकेंड्स यानी कि टू आवर्स। <laughs> सिंपल है ना। 60 सेकेंड्स दिया तो वन मिनट के बाद होगा। जो मैंने बटन बनाया वो 60 सेकेंड्स का बनाया है। तो यहाँ पे आप जो भी टाइमिंग देना चाहते हो दे दीजिए और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे शट डाउन टू या फिर आप लिख सकते हैं shut down after one hour, ऐसा कुछ भी नाम आप दे सकते हैं।
जो कि मैंने यहाँ पे दे दिया है। अब मैं यहाँ पे फिनिश करूँगा और जैसे फिनिश करूँगा यहाँ पे एक फाइल आ चुकी है और इसका आइकॉन भी कैसे बदलना है जो कि मैंने आपको बताया स्टार्टिंग में। आइकॉन बदलने के लिए simply right click, properties, change icon and select whatever icon you want. You can select the similar icon also or else different icon. तो यहाँ पे मैंने बनाया शटडाउन आफ्टर वन आवर। तो ये ज़रूरी हो सकता है आपको आपका computer ऑटोमेटिक शटडाउन करने के लिए। इंटरेस्टिंग है, जैसे हम टीवी में स्लीप मोड लगाते हैं वैसे computer को भी हम स्लीप मोड लगा सकते हैं, यानी कि शटडाउन मोड यहाँ पे दोस्तों। तो ये ज़रूर करके देखिए। इसका Video मैंने ऑलरेडी बनाया था, लेकिन मैंने सोचा कि ये टिप्स भी बहुत यूज़फुल है, बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगी, इसलिए दोबारा शेयर किया आपके साथ। अब बढ़ते हैं तीसरे टिप्स की ओर। तीसरे टिप्स में मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे एक कंट्रोल पैनल आपको दिख रहा है और यहाँ पे मैं इस कंट्रोल पैनल को, नाम तो है नहीं इसका, मैंने ओपन किया डायरेक्टली इसको, और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है इसमें बहुत सारे अलग अलग सेटिंग्स आ चुके हैं। तो ब्लूटूथ से रिलेटेड सेटिंग्स है, मेरे बैकग्राउंड इमेजेस से रिलेटेड सेटिंग्स है, बहुत सारी माउस से related setting, keyboard settings, everything, सभी सेटिंग्स है, even hard disk partitions and all settings आपको यहाँ पे मिलने वाली है। आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे create and format hard disk partition. ये सारी सेटिंग्स एक ही आइकॉन में कैसे, एक ही आइकॉन में कैसे आया, इसको हम God Mode बोलते हैं। God Mode यानी कि सभी सेटिंग्स का कलेक्शन। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि ये God Mode आप अपने डेस्कटॉप पे कैसे ला सकते हैं, सारी सेटिंग्स आप एक साथ एक जगह पे कैसे ले सकते हैं, क्योंकि आपको कोई भी सेटिंग में जाना रहता है तो आपको बार बार उस सेटिंग्स के ऑप्शंस में जाने से अच्छा कि एक ही जगह पे सभी सेटिंग्स आपको कैसे मिलेगी। इसके लिए सिंपली आपको यहाँ पे जो कोड दिखाई दे रहा है इसे सिलेक्ट करना है, कॉपी करना है। और तो चलिए यहाँ पे डेस्कटॉप पे आइए। अभी यहाँ पे डेस्कटॉप पे आने के बाद यहाँ पे पहले जो God Mode दिख रहा है उसे मैं डिलीट कर देता हूँ। Now right click कीजिए डेस्कटॉप के ऊपर, न्यू, न्यू के बाद यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है शॉर्टकट नहीं, फोल्डर। इस बार शॉर्टकट नहीं लेना है, I mean shortcut option नहीं लेना है, अभी हम फोल्डर ऑप्शन लेंगे। फोल्डर लेने के बाद यहाँ पे एक फोल्डर तैयार हो चुका है। इस फोल्डर में मैं यहाँ पे वो कोड जो कॉपी किया था मैंने वो पेस्ट कर दूंगा और जैसे मैं पेस्ट करूंगा एंटर बटन प्रेस करूंगा, यहाँ पे एक God Mode क्रिएट हो चुका है। अब इस पे आप डबल क्लिक कीजिए एंड सभी सेटिंग्स आपको यहाँ पे मिलने वाली है। तो है ना आसान तरीका God Mode क्रिएट करने का दोस्तों। इस बात पे एक लाइक तो हो जाए। अब बढ़ते हैं अगले टिप्स की ओर। तो यहाँ पे फोर्थ टिप्स में मैं आपको बताऊं कि आपके डेस्कटॉप पे जो प्रोग्राम्स है और वो तो आप माउस से डबल क्लिक करके स्टार्ट करते ही है, लेकिन आप चाहते हैं जैसे टैली सॉफ्टवेयर या कोई भी प्लेयर, वीएलसी प्लेयर है या कोई सॉफ्टवेयर है जो आप शॉर्टकट की के साथ स्टार्ट करना चाहते हैं, तो सिंपली उस आइकॉन के ऊपर राइट क्लिक करना है। मतलब जो सॉफ्टवेयर को आप शॉर्टकट की देना चाहते हो उसी आइकॉन पे राइट क्लिक कीजिए, प्रॉपर्टीज़ में जाइए और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है शॉर्टकट की।
एंड इस शॉर्टकट की में आप जो भी ऐड करना चाहते हैं, आप कंट्रोल बटन प्रेस कीजिए या अल्ट बटन प्रेस कीजिए, जो भी है। आप जैसे प्रेस करोगे कंट्रोल बटन, मैंने प्रेस कर दिया, कंट्रोल ए प्रेस किया जाए, अल्ट ऑटोमेटिकली आ जाएगा, क्योंकि control A already select all के लिए होता है, तो कंट्रोल अल्ट ए ये कॉम्बिनेशन यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाता है। उसके बाद आपको अप्लाई करना है और ओके करना है। हाँ, अगर आपका एडमिनिस्ट्रेटर नहीं है लॉगिन तो आपको एडमिनिस्ट्रेटर की परमिशन लेनी पड़ेगी यहाँ पे। तो इस तरह से आप कोई भी डेस्कटॉप के प्रोग्राम को शॉर्टकट की असाइन कर सकते हैं। अच्छा, आप स्टार्ट में कोई प्रोग्राम है और उसका शॉर्टकट की असाइन करना चाहते हैं, जैसे कि आपके डेस्कटॉप पे नहीं है, ये स्टार्ट में है, मतलब यहाँ पे स्टार्ट के लिस्ट में है, तो यहाँ पे आप राइट क्लिक करोगे तो यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ तो नहीं आ रहा है। तो मैं सिंपली आपको बताऊँ करना क्या है, मोर में जाना है और open file location, open file location दिखाई दे रहा है, मोर ऑप्शंस में open file location कीजिएगा। उसके अंदर यहाँ पे फिर आपको मिलेगा उसका शॉर्टकट और यहाँ से आप राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाइए और इसके लिए जो शॉर्टकट की यहाँ पे असाइन करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। तो ये थी टिप्स नंबर फोर। अब बढ़ते हैं टिप्स नंबर फाइव की तरफ। अब टिप्स नंबर फाइव में मैं आपको बताऊं कि ये विंडोज़ 10 में नहीं चलेगा, विंडोज़ 7 में चलेगा और यहाँ पे विंडोज़ 10 के अलावा मैं 7 में दिखाता हूँ। करना क्या है, रन कमांड में आपको सिंपली CMD type करना है। CMD यानी command prompt, आपके सामने command prompt आ जाता है और command prompt में आपको L U S R M G R type करना है, लॉगिन यूज़र मैनेजर। अब ये login user manager command क्या करता है, जैसे आप एंटर करोगे आपके सामने एक लॉगिन यूज़र मैनेजर का डायलॉग बॉक्स आता है, उसमें आप डायरेक्टली आपके एडमिनिस्ट्रेटर या फिर बाकी यूज़र्स का password बदल सकते हैं बिना ओल्ड password के। जी हाँ दोस्तों, विंडोज़ 10 में ये वर्क नहीं करता है, लेकिन विंडोज़ 7 में आप देख सकते हैं, यहाँ पे स्क्रीन में मैं आपको दिखा रहा हूँ, कोई भी password आप डायरेक्टली राइट क्लिक करके नया सेट कर सकते हैं यहाँ पे और ओल्ड password की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये एक विंडोज़ 7 के अंदर आप इंटरेस्टिंग फीचर्स कर सकते हैं कि command prompt से आप directly login user manager access कर सकते हैं। अब टिप्स नंबर सिक्स में है startup program. जी हाँ, अगर आप चाहते हैं आपका computer स्टार्ट होते ही कोई सॉन्ग बजने चालू हो जाए ऑटोमेटिकली, मतलब आपको प्ले करने की ज़रूरत ना पड़े, या कोई वीडियो या कोई सॉफ्टवेयर की फाइल, तो आपको करना क्या है, अगर आपका विंडोज़ 7 है तो आपको स्टार्ट में जाकर स्टार्टअप नाम का ये फोल्डर ढूंढना है और उसे ओपन करके उसके अंदर आपको सॉन्ग वगैरह टाइप करना है। लेकिन विंडोज़ 10 के अंदर आपको करना क्या है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे विंडोज़ 10 में, विंडोज़ 10 में आपको रन कमांड ओपन करना है और यहाँ पे ये कमांड टाइप करना है विंडोज़ 10 के अंदर। विंडोज़ 7 में डायरेक्टली आपको startup folder start command में मिलता है, लेकिन विंडोज़ 10 में आपको रन के अंदर यहाँ पे शेल कॉलन स्टार्टअप ये टाइप करना है और ये फोल्डर मिलेगा। ये फोल्डर मिलने के बाद इस फोल्डर के अंदर यहाँ पे ये फोल्डर ओपन हो चुका है, इसके अंदर आप जो भी प्रोग्राम स्टार्ट करना चाहते हैं उसका शॉर्टकट यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करेंगे तो ये मेरा फिल्मोरा यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। मतलब computer मेरी स्टार्ट करते ही या computer जब भी मैं स्टार्ट करूँगा ऑटोमेटिकली ये वंडरशेयर फिल्मोरा 9 रन होने वाला है। या कोई भी सॉफ्टवेयर जो भी शॉर्टकट आप यहाँ पे डालोगे, या फिर आप कोई म्यूजिक फाइल डालते हो तो भी चलेगा, आप एक्सेल की फाइल डालते हो तो भी चलेगा। जो भी एक्सेल फाइल आपको लगता है कि यार computer शुरू होते ही आप ऑफिस में जाएंगे तो computer शुरू होते ही डायरेक्टली वो एक्सेल फाइल खुल जाए जिसमें आपको डेली काम है। तो डेली काम है तो आपका एक्सेल फाइल ओपन करने के लिए टाइम वेस्ट नहीं करना है आपको। तो उस एक्सेल फाइल को यहाँ पे डाल दो, मतलब उसका शॉर्टकट बना के डाल दो। दिखाता हूँ मैं आपको, जैसे ये computer tips फाइल मुझे रोज़ सुबह ओपन करनी है तो उसका शॉर्टकट मैं कैसे बनाऊंगा, उसके ऊपर राइट क्लिक करूँगा। राइट क्लिक करने के बाद send to and send to desktop shortcut, और जो शॉर्टकट आया है उसे मैं यहाँ से यहाँ तक मूव करूँगा, ऐसे ड्रैग करके ड्रॉप कर दूंगा, दैट्स इट. तो कोई भी एक्सेल फाइल वगैरह का आप शॉर्टकट यहाँ पे क्रिएट करके डाल सकते हैं जो कि ऑटोमेटिकली रन होगा। वैसे भी इसमें जो भी टिप्स मैंने आपको बताया ना, ये पहले भी मैंने अलग-अलग Video में बताया है दोस्तों, लेकिन आपने शायद वो देखे नहीं होंगे क्योंकि वो अलग-अलग Video थे। तो मैं, मेरा काम बनता है कि ये सभी टिप्स का एक क्लब टिप्स बनाओ, एक मिक्स टिप्स आपके लिए बनाओ, इसीलिए मैंने आपके लिए ये 7 टिप्स लाया है। तो चलिए अभी आखिरी टिप्स की बारी है फ्रॉम our list. तो कौन सी है सातवीं टिप्स जानते हैं अभी। अच्छा, बहुत सारी बार आपके computer में रैम कम होता है और फिर आपका कोई सॉफ्टवेयर वगैरह प्रॉपरली वर्क नहीं करता है। तो ऐसे में अगर आपके computer को बूस्ट करना है वर्चुअल मेमोरी के साथ, तो आपके computer में वर्चुअल मेमोरी कैसे क्रिएट करेंगे आप? जी हाँ, Pendrive अगर आपके पास है, कोई भी Pendrive है, फोर जी बी का है, एट जी बी का है, सिक्सटीन जी बी का है, वो Pendrive आप अटैच कीजिए। जैसे मैंने यहाँ पे मेरा Pendrive अटैच किया और यहाँ पे आप देख सकते हैं Pendrive करके दिस पीसी में आया। मैं आपको दिखाता हूँ, दिस पीसी यहाँ पे ओपन किया मैंने, विंडोज़ 10 में दिस पीसी और विंडोज़ 7 में computer में जाना है आपको, जो स्टार्ट में रहता है या फिर डेस्कटॉप पे रहता है, उसमें आपको Pendrive यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब इस Pendrive को मैं as a virtual memory use करना चाहता हूँ तो राइट क्लिक करूँगा इसके ऊपर, इसमें प्रॉपर्टीज़ में चले जाना है। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई देगा एक ऑप्शन जिसका नाम है रेडी बूस्ट। अब इस रेडी बूस्ट ऑप्शन में आपको करना क्या है, dedicated this device to ready boost, यहाँ पे मैंने क्लिक किया है, या फिर आप इसे भी क्लिक कर सकते हैं। इन दोनों में फ़र्क क्या है, इसमें क्लिक किया तो जितना भी फ्री स्पेस आपके Pendrive में है वो सब यूटिलाइज हो जाएगा। मतलब मैंने इस पर क्लिक किया तो ये पूरा का पूरा Pendrive यूज़ कर लेगा जितना फ्री स्पेस अवेलेबल है। और अगर आपने ये वाला ले लिया तो आप कस्टमाइज स्पेस दे सकते हैं, जितना बूस्ट के लिए देना है उतना। मैंने इतना ही दे दिया, दस जी बी, नौ जी बी, जितना देना है मुझे उतना मैंने दे दिया। जैसे मैंने दस जी बी तक दे दिया अराउंड। तो उसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई करूँगा और अप्लाई करने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है वो Pendrive इस तरह से हो चुका है, राइट। मतलब ये इतना स्पेस अभी खाली नहीं है, ये आप ओपन करके देखेंगे इसके अंदर क्या है, तो यहाँ पे रेडी बूस्ट करके नाम की एक फाइल बन चुकी है और आपको इसे हटाना है तो राइट क्लिक प्रॉपर्टीज़ में चले जाना है। ये वर्चुअल मेमोरी आपको नहीं चाहिए, एज अ Pendrive का स्टोरेज करके यूज़ करना है, so do not use this space करके आप अप्लाई कर सकते हैं। और पूरा यूज़ करना है तो यहाँ पे क्लिक कीजिए, पूरा का पूरा Pendrive यूज़ हो जाएगा, बस अप्लाई करना है तो पूरा Pendrive वर्चुअल मेमोरी में कन्वर्ट हो जाएगा और आपके computer में थोड़ा सा स्पीड, आपके computer में यहाँ पे आपको बूस्ट मिलेगा। Speed up your system by utilising the available space on the device. तो हमारे जो डिवाइसेस में स्पेस अवेलेबल है उससे हमारा सिस्टम हम यहाँ पे स्पीड अप करने वाले हैं। तो ये थी सातवीं टिप्स, और ये सातों टिप्स अगर आपको अच्छे लगे तो आपने ऑलरेडी लाइक बटन पे क्लिक किया होगा दोस्तों। लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिए कि इसमें से कौन सी टिप्स आपके लिए यूनिक थी। यूनिक टिप्स लिखना कमेंट में ना भूलिए, मैं इंतज़ार करूंगा।
आपका दोस्तों। तो चलिए मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग Video के अंदर दोस्तों। इस Video को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमेशा की तरह मैं यही कहूँगा, सीखते रहो, थोड़ा सा चेंज करते इस बार, सीखते रहो expert बनते रहो। मैं हमेशा कहता हूँ सीखते रहो सिखाते रहो, लेकिन इस बार सीखते रहो expert बनते रहो। चलिए मैं लेता हूँ अलविदा, बाय बाय।